हेलो फ्रेंज, नमस्कार, विल्कम टुट वंडे एक्जाम थार्गित, आप सभी का आपकी अपनी चैनल वंडे एक्जाम थार्गित पर बहुत दोस्वागेते, फ्रेंज, यहाँ पर आज हम देखेंगे हिंदी सक्षण के कुछ इंपोर्टेंट कोश्यन, यह बहुत ही इक्जाम के लिए काफी इंपोर्टेंट है, आप लोग इसे धियान से देखिए और एक चीज आप ध्यान दीजेगा हिंदी सिक्षण में, हिंदी सिक्षण में मिलनी कोश्यन किस टॉपिक से रिलेटेड होता है, मिलनी भासा कॉसल से पूछा जाता है, भासा कोशल से रिल scoring जरूर करिएगा आपके कितने score होते हैं कितना आप लोग सही कर पाते हैं exam के मोहल में पूरा ये आप लोग solve कीजेगा जितने भी मैंने question यहाँ पर रखे हैं तो कितना score होता है comment section में जरूर comment करके बदाइएगा और हमेशा की तरह लाइक और दोस्तों में शेर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा जिससे कि जब भी मैं वीडियो अप्लोड करें नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचे आप लोग तो उस वज़े से नोटिफिकेशन नहीं जाता है बासा सिक्षण का आदर्स वातावरन है कौन सा है बासा सिक्षण का आदर्स वातावरन जहां पर विद्यार्तियों को अव्यक्त के भरपूर औसर मिले बासा सिक्षण का मौलिक उद्देश भी यही होता है कि विचार कोसल के विकास से नहीं है नहीं पूछा जा रहा है कोस्विंसा आप लोग ध्यान से पड़ा करिए तो यहां पे olpwal सॉन हमारा कौन साइय होगा ओप्सन हमारा सइय होता है यहां पे Digon P इसका संवंद किसके विकास से होता है लेखन की कोसल लिखन कॉसल के विकास से होता है और जबकि इन सभी का सम्मन्द किसे होता है सुद्ध चार और सासवर वाचन कविता पाठ इन सब का बोलने की कॉसल के विकास से सम्मन्द दित है नेक्स कोशिन की तरफ चलते हैं भाषा कॉसलों में सबसे पहले किस कॉशल का विकास करना चाहिए? Most important question, सभी question आपके different different exam में पूछे गए हैं. तो यहाँ पर भाषा कॉसलों में सबसे पहले किस कॉशल का विकास करना चाहिए? और सभी most important question आपको देख के लग रहा होगा. तो आप लोग वीडियो को like जरूर किया करिए. Option यहाँ पर हमारा सही होता है C, स्रमण. सबसे पहले स्रमण कॉसल का विकास करना चाहिए. यहाँ पर भाषा कॉसलों में सबसे पहले किस कॉशल का विकास करना चाहिए? Option हमारा सही होता है C, स्रमण कॉसल का. और भासाई कॉसल के बिकास में कौन से क्रम होता है पहले स्रवण होता है फिर उच्चारण होता है फिर पठन होता है फिर लेखन होता है जितनी चीजी ये मैंने बताई बहुत इंपोर्टन है स्रवण, उच्चारण, पठन, फिर लेखन नेक्स्ट कोश्चन की तरफ चलते हैं ग्रहण के कौशल के विकास के लिए अधिक उप्योगी है यहाँ पे होगा अर्थ ग्रहण अर्थ आपके कोश्चन में एक मिनट अर्थ ग्रहण अर्थ ग्रहण के कौशल के विकास के लिए अधिक उप्योगी है क्या ओप्शन हमारे यहाँ पे कौन सा सही होता है ओप्शन यहाँ पे हमारा सही होता है C मौन वच्चन ठीक है Next question की तरब चलते हैं सासवर वच्चन में उच्चारण की सुद्धता का विक्اس होता है ध्यान दीजेगा सासवर वाच्चन में यहाँ पे इससे उच्चारण की सुद्धता का विकास होता है और मौन वाचन में अर्थग्रहन कौसल का विकास होता है नेक्स्ट कोशिन की तरफ चलते हैं अप लोग का कॉंसेप्ट क्लियर हो रहा होगा हिंदी भासा सिक्षण की विधी है हिंदी भासा सिक्षण की विधी है अप्सन नमार सही होता है D सभी नेक्स्ट कोश्चिन की तरफ चलते है भासा सिक्षण की उपागम है भासा सिक्षण की उपागम है कौन-कौन से अप्सन नमारा कौन सही होता है अप्सन नमारा सही होता है C A और B दोनो विद्यार्थियों को भासा सिखाने यह तो सबसे पहले पार्ट पढ़ाया और समझाया जाता है फिर उसके उपरान पार्ट से सम्मंदित लेखन यह तो दिया जाता है ठीक है? तो पार्ट संसर उपागम और रचना सिक्षन उपागम यह कोग यह clear? नेक्स्ट कोश्चन की तरफ चलते हैं हिंदी कॉशल का उप्योग किया जाता है स्वारी सिक्षन कॉशल का उप्योग किया जाता है कहाँ पर? कक्षा के अंदर कक्षा के बाहर? अंदर और बाहर दोनों इन मेंसे कोई नहीं उप्सट नमारा कौन से सही होगा? उप्सट नमारा सही होता है C, A और B दोनों सही होगी यानि कि कक्षा के अंदर और कक्षा के बाहर भी सिक्षक द्वारा सिक्षन कॉशल को प्योग विद्यार्थियों के लिए कख्षा के अंदर और कख्षा के बाहर दून जगों पर क्या चाहता है नेक्स्ट कोस्चिन की दरब चलते हैं बासा सिक्षण का बहुँ भासिक संदर्ब इसका मतलब क्या है most important question बासा सिक्षण का बहुँ भासित संदर्ब क्या है option यहां पर हमारा सही हो तब एक से अधिक भासाओं में सिक्षण सामागरी भासा सिक्षण का बहुँ भासिक संदर्ब एक से अधिक भासाओं में सिक्षण सामागरी है भासा सिक्षण में एक से अधिक भासाओं जो भारत में भासा सिक्षण है एक से अधिक भासाओं में होता है हिंदी वासन्स कि तुँआ अंग्रेजी हुआ इन सभी भासाओं का सिक्षण नेक्स्ट है हिंदी भासा सिक्षण के एक मुख्योत देशी है हिंदी भासा सिक्षण के एक मुख्य उद्देशी क्या है आपसन मेरे कौन से सही होता है ए भासा का ज्यान देना next question की तरब चलते हैं सिक्षण में बच्चे को किसी भी भासा का सिक्षण का एक मात्र लक्षी क्या होता है बच्चों को उस भासा का संपूर ब्याकरण का ज्यान कराना संपूर भासा के बारे में बताना next question की तरब चलते है भासा सिक्षण के रूप में आप किस पर बल देंगे भासा सिक्षण के रूप में आप किस पर बल देंगे option हमारे कौन से सही होता है बिकल्प के कॉर्डिंग ओप्सन हमारा सही होता है डी बच्चों को अपने अनुभव और विचार बताने के लिए उनमें उत्सुकता जगाएंगे क्यूरियोसिटी उत्पन करेंगे तो यहां पर उत्सुकता नेक्स्ट कोशिन की दरब चलते है निमले कितने से कौन सा कतन सही है अगर कोई बच्चा गलती कर रहा है तो क्या हो रहा है अगर कोई बच्चा गलती कर रहा तो इसका मतलब होता है कि वो बच्चा अपनी भासा अभी सीख रहा है नेक्स्ट कोशिन की तरफ चलते है मानव और पश्वों की भासा सीखने की चमता की अध्यन सम्मंदी प्रयोग हुए अधिकतर किस पर हुए ओप्सनिया पर हमारा सही होता है बी चिंपैंजी और बान रूपर एक्स्ट कोशिन चलते है भासाई ज्यान का मुल्यांकन होता है किसके द्वारा? भासाई ज्यान का मुल्यांकन होता है किसके द्वारा? ओप्सनिया पर सही होगा सी लिखित एवंग मौखिक दोनों परिक्षा के माध्यम से दोनों परिक्षा के माध्यम से होता है लिखित एवंग मौखिक परिक्षा द्वारब विध्यार्थी की लिखने की छमता भासा का ग्यान ब्याकरण का प्रियोग और बोलने की शाली इन सभी का अनुमान हम आसानी से लगा सकते हैं ठीक है नेक्स्ट कोशिन की तरब चलते हैं भासिक सापेक्षता की संबन में प्रचलित ब्याख्या की द्रिश्टी से सही है क्या सही है औप्सन हमारा सही होता है कौन सा ए भासा का विचारों पर बहुत गहरा प्रभाव पड़ता है भासिक सापेक्षता की संबन में प्रचलित सिद्धान की अनुसार भासा का विचारों पर बहुत ही गहरा प्रभाव पड़ता है औप्सन हमारा यहां पर सही होता है ए ध्वनियों के द्रिश्य प्रतीक होते हैं लिखित भासा में अक्षर ध्वनियों के द्रिश्य प्रतीक होते हैं सामानेते आकृतियों वह ध्वनियों का सम्मन सु इस्थिर तथा सर्व यहां पे सार्भॉम होता है यह क्या है सत्य है सत्य है क्या है ओप्सन यहाप यहमारा कौन से सही होता है यह पूर्टया सत्य है ठीक है नेक्स्ट कोशिन की तरब चलते हैं किसी भी भासा पर अधिकार प्राप्त करने के लिए सबसे महत्पूर्ण क्या है किसी भी भासा पर अधिकार प्राप्त करने के लिए सबसे महत्पूर क्या है ओप्शन हमारा कौन से सही होता है ओप्शन यहापे हमारा सही होता है सी उस भासा का अधिक अधिक प्रियोग करना सबसे महत्पूर है ठीक है अधिकम में अभ्यास के नियम के तवारा अधिका अधिक क्या होता है उसका अभ्यास किया जाए किसी भी चीश का तो यहाँ पर उस भासा का अधिका अधिक प्रयोग करना ही option नमारा सही होगा नेक्स्ट कोशिन की तरफ चलते हैं भासा की कक्षा में कहानी सुनाने का मूल उद्देश्य है ऑप्सन नमारा सही होगा बच्चों की कल्पना शक्ति का विकास करना कहानी सुनाने का मोल उद्देश क्या होगा बच्चों की कल्पना शक्ति का विकास करना है कहानियों में बच्चों में क्या होती और धारडाओं का निर्माण हो जाता है बनुरंजन भी होता है कुछ उनमें प्रेड़ा भी जाकरिद होती है लेकिन कल्पना शक्ति का विकास सबसे जादा इसमें होता है, बच्चे कल्पना करने लग जाते हैं, imagine, बहुत जादा, तो option ही आप यह हमारा सही होता है, A, next question की तरफ चलते हैं, भासा सीखने के लिए कौन सा कारक सरवाधिक महत्तुपूर है, option हमारा कौन सा सही होगा, option हमारा सही होता है, D, सम्रिद भासा वाताबरण, भासा सीखने के लिए सम्रिद भासे वाताबरण की सबसे जादा महत्तुपूर भूमिका होती है, क्योंकि इसमें अभ्यक्त के बहुत जादा उसर उपलब्द होते हैं, जो की अभ्यास की रूप में कारे करते हैं, ठीक है, next question की तरफ चलते हैं, इंसान और जानवर की भासा में फर्क है, इंसान और जानवर की भासा में फर्क है, बिकल्प आप लोग पढ़ लीजिए, कि क्या पूछा जारा question में, किसका फर्क है, option यहाँ पर हमारा सही उतसी, इंसानों की भासा को संकेतिक धोनीशिन्नों, संकेतों के माधियम से निर्दारित किया गये, जबकि जानवर की भासा को नहीं, next question की तरफ चलते हैं, बच्चे की भासाई छमता की आकलन का सही तरीका यह नहीं है, कौन सा विकल्प हमारा यहाँ पर सही होता है, next question की तरफ चलते हैं, बच्चे का व्यक्तिकत आकलन, सामोही का आकलन, उनके स्वा आकलन द्वारा, बच्चों की भासाई छमता का आकलन, यह तरीका सही है और उचित भी है, next question की तरफ चलते हैं, भासा सेक्षण का आदर स्वातावरण है, भासा सेक्षण का आदर स्वातावरण कौन सा है, option यह पर हमारा सही होता है, बिद्यार्थियों को अभ्यक्त की पूरी आजादी देना, ठीके, तो जो चात्र है, जिस भासा को सीखता है, उसी भासा की माद्यम से अपनी अभ्यक्ती भी करता है, तो इसलिए जरूरी है कि उसको अभ्यक्त की आजादी होनी चाहिए, ठीके, और जहां पर अब्विक्त की आजादी होगी ऐसी कक्षा का महौल क्या होता है? आदरस होता है नेक्स्ट कोष्चिन की तरब चलते हैं बालग की प्रारमभीक सिक्षा उसकी मात्रभासा में दी जाए या मानना है किसका? अपसन मारा कौन से सही होगा? अप्सन मारा सही हो तब भी महात्मा गानी का ठीक है नेक्स्ट कोश्चिन की तरब चलते हैं उन्होंने ही मादर भासा पर विशेश जोर दिया था नेक्स्ट कोश्चिन है मारा प्रात्मी किस तर पर भासा सीखने से तात पर है क्योंकि बिकल्प में सिखाने से ही मतलब निकल रहा है प्रात्मी किस्तर पर भासा सिखाने से तात्परी है option नमारा सही होता है D. भासा का प्रियोग सिखाना ठीक है भासा का प्रियोग सिखाना प्रात्मी किस्तर पर भासा सिखाने से यही तात्परी है ना कि पूरव व्याकरण से उसे लास कर देना नेक्स्ट प्रात्मिक स्तर पर सिक्षा का माध्यम क्या होना चाहिए अब भी मैंने बताया बच्चे की मात्रभासा होनी चाहिए समाज और परिवार की बीच वो अपनी मात्रभासा में ही बात करता है तो इसलिए उसे मातरभासा में ही सिक्षा दी जाए जिससे कि वह अपने विचार व्यक्त कर सकता और ज़्यादब लग्रहन भी कर सकता है नेक्स्ट कॉश्चिन हमारा बच्चे प्रारम से ही क्या होते हैं बच्चे प्रारम से ही यह सभी कोशिन जितने मैंने लिए आपके एक्जाम में पूछे हों तो friends आप सभी लोग वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए आपके like से हैं में motivation मिलता है, energy मिलती है और फर यह भी पता चलता है ना like का बटन फ्रेस रहता है तो यह वीडियो दूसरों के लिए कितना relevant है तो option हमारा यहां पर कौन से सही होता है? Option हमारा सही होता है B. बहुँ भासी होते हैं ठीक है? Next है प्रात्मिक स्तर की पाठी पुस्तकों का निर्माड करती समें आप किस बिंदू पर विशेज ध्यान देंगे? Option कौन से सही होगा? Option हमारा सही होता है हिंदी भासा के बैविध्य पूर्ण रूप शामिल हो प्रात्मिक इस्तर की पाठी फुस्तोकों का निर्माण करते समय हिंदी भासा के विबिन अलग-अलग रूप के समयलन पर हम विसेज ध्यान देंगे नेक्स्ट कोश्चिन चाम्सकी के अनुसार कौन सा कथन सही है? अप्सन नमारा सही होता है D बच्चों में भासा सीखने की जन्मजाद चमता होती है ये विचार चाम्सकी का है बच्चों में एक नैसरगिक चमता होती जिसके अनुसार उसमें भासा सीखने की अपने आप ग्रहता आ जाती है स्वत्य है? ठीक है? नेक्स्ट कोश्चिन की तरफ चलते है भासा सीखनी की कौन सी बिधी मात्र भासा को मध्यस्त बनाए बिना दूसरी भासों को सीखनी में साहिक होती है कौन सा ओप्षन सही होता है ओप्षन यहाँ पे सही होता है D. प्रत्यक्ष बिधी ठीक है Next question की तरफ चलते है भासा के अस्तित्य यंग विकास फिल इन दा ब्लैंक के बाहर नहीं हो सकता भासा सीखनी में ओप्षन हमारा कौन सा सही होता है भासा के अस्तित्य विकास किसके बाहर नहीं हो सकता ओप्षन यहाँ पे हमारा सही होता है C. समाज के बाहर नहीं हो सकता किसी भासा के विकास और पोश्ण समाज में होता है ठीके नेक्स्ट कोश्चिन की तरब चलते हैं भासा सनरक्षना में अपेक्षित भासा के प्रमुखंग होते हैं कौन से? कितने? आप्सन अमारा सही होता है दो भासा सरशना में अपिक्षित भासा के दो प्रमोखंग होते हैं कौन-कौन सा पहला होता है लिखित दूसरा होता है मौकिक नेक्स्ट कोश्चिन लगभग यहाँ पे दिखिएगा ध्यान से पढ़ लिजीगा लगभग दो साल के बच्चे लगभग दो साल के बच्चे तारवाली भासा जिसे हम क्या कहते हैं टेलिग्राफिक स्पीच टेलिग्राफिक स्पीच का प्रयोग करते हैं तारवाली भासा का क्या अर्थ है ओप्सन यहाँ पे हमारा सही होता है D मुख्य अर्थ को भ्यक्त करने वाले संग्या क्रिया विशेशन आदी दो शब्दों वाली अभिव्यक्ति ठीक है यहाँ पे तारवाली भासक अर्थ है मुख्य अर्थ को व्यक्त करने वाले संग्या क्रिया विशेशन आदी दो शब्दों वाली अभिव्यक्ति इस आयोवर के बच्चे प्राय वाकिस अरशना में निपूर नहीं होते हैं और इसके बदले वे मातो कुछ मुख्य शब्दों का उच्चारण कर अपनी मतलब जो उनका उदेश होता है वो ब्यक्त करने का प्रियास करते हैं ठीक है तो यह होती है टेलीग्राफिक की स्पीच नेक्स्ट कोशिन की तरब चलते हैं निमले खित में से किस उद्देश के लिए प्रात्मे के सथे पर भासा नहीं सीखिग जाती। निमले कित मेंसे कौन सा ओप्शन हमारा सहिँ होगा option यहाँ पर हमारा सही होता है भासा का ब्याकरण सीखना next question की तरफ चलते है यहाँ पर पूरे आपके हो जाते है पूरे 30 question complete आपके कित्ते score हुए हैं आप लोग हमें जरूर बताईएगा comment section में comment करके ठीक है चलते हैं आज के सवाल की तरफ आप सभी का सवाल आज का कौन सा है तो यहाँ पर आज का सवाल आप सभी के लिए भासा कोशलों में सबसे पहले किस कोशल का बिकास करना चाहिए भासा कोशलों में सबसे पहले किस कोशल का बिकास करना चाहिए विकलब आप सभी के सामने हैं आप लोग comment section में comment करके जरूर बताईएगा और आप कितना स्कोर कर पाए हैं और आपको question कैसे लगे हमेशा की तरह feedback देना बिलकुल भी न भूलिएगा और याद रखिएगा आपके live classes साड़े आट बजे और morning में साथ बजे दोनों timing आप लोग याद रखिएगा बिलकुल भ बन तेक कर थैंक यू